हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco C65 Android mobile phone में आप अपनी डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना recover कैसे कर सकते हैं। आज के इस video में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन की फोटो या video को अपना दो तरीकों से recover कर सकते हैं, ठीक है। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो डिलीट हो चुकी फोटो या video को recover कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये होता है आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके आप जो डिलीट हो चुकी फोटो को recover कर सकते हैं। लेकिन आज के इस video में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को recover कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे video को हम आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर अपने फोन की गैलरी को ओपन करता हूँ, ठीक है। फोन की गैलरी में देखिए कि वाला फोटो है, इस फोटो को ध्यान से देख लीजिए। इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इस फोटो को recover करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए इस फोटो को पहले मैं यहाँ से जो है इसे डिलीट करके डिलीट कर देता हूँ। तो देखिए इस फोटो को ये जो है ना डिलीट हो चुका है। अब देखिए इस फोटो को recover करने के लिए आपको करना क्या है, आपकी जो फ़ोन की गैलरी है ना, इसमें आपको नीचे तीसरे नंबर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन है, लाइब्रेरी पे टैप करना है। आपका इस तरीके से पेज आएगा। इसमें आपको ऊपर की साइड चौथे नंबर पे बीन का ऑप्शन है, बीन पे टैप करना है। आपका ये बीन का पेज आएगा। बीन का पेज एक तरीके से डिलीट का पेज होता है। आप जितनी भी फोटो डिलीट करते हैं ना अपनी फ़ोन की गैलरी से, सारी की सारी यहाँ पे जमा हो जाती है। आप देख सकते हैं जो फोटो मैंने डिलीट किया था वो भी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो इस फोटो को recover करने के लिए आपको करना क्या है, इस फोटो को उंगली से दबा के रखना है, आपका एक राइट टिक लगेगा। इसके बाद आपको नीचे रिस्टोर का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज आ गया, इसे अलाउ करना है। आपका ये जो है ना फोटो recover हो जाएगा, आपकी फोन की गैलरी में वापस चला जाएगा। हम यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं फोटो recover हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोटो जो है recover हो चुका है, अपनी जगह पे ठीक वापस आ चुका है। तो इस तरीके से आप जो है अपनी डिलीट हो चुकी फोटो या video को recover कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है कि डिलीट करने के बाद आप उसे कितने दिनों के अंदर आप उसे recover कर सकते हैं। लिमिट होती है। लिमिट क्या होती है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए आपको इसे समझने के लिए ना बीन वाले पेज में वापस जाना होगा, ठीक है। बीन वाले पेज में देखिए दो जगह पर लिमिट लिखी हुई है, ठीक है। दूसरी जगह पर लिखा हुआ है या दूसरी लाइन में लिखा हुआ है कि सिक्सटी डेज यानी कि साठ दिनों के अंदर आप जो है डिलीट वाली फोटो को यहाँ से recover कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए तीसरी लाइन में लिखा हुआ है थर्टी डेज यानी कि तीस दिनों के अंदर भी आप जो है यहाँ से डिलीट वाली फोटो को recover कर सकते हैं। लेकिन ये जो साठ दिन की लिमिट और तीस दिन की लिमिट दोनों अलग-अलग तरीके से काम करती है recover करने के लिए। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। आपको ना बैक पेज पे जाना है, ठीक है। राइट साइड के टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर है ना, इसे टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा। इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है, ठीक है। आप ये जो नीचे ऑप्शन देख रहे हैं ना ब्लू कलर में टर्न ऑन बैकअप, तो ये ऑन का बटन टैप करके अगर आप ये बैकअप सेटिंग को चालू कर देते हैं ना, चालू करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे ना तो वो फोटो आपकी इस बीन वाले पेज में साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। साठ दिनों के अंदर आप उसे recover कर सकते हैं। साठ दिन में recover नहीं किया तो साठ दिन बाद जो है ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगी, ठीक है। और देखिए अगर आप जो है ना ये बैकअप सेटिंग बैकअप सेटिंग अगर आप बंद रखते हैं, बंद करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे तो वो फोटो आपकी इस बीन वाले पेज में तीस दिनों तक पड़ी रहेगी, ठीक है। तीस दिन में आप उसे recover कर सकते हैं। तीस दिन में recover नहीं किया तो तीस दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो आपको समझ में आ गई ये लिमिट, साठ दिन की लिमिट और तीस दिन की लिमिट कैसे काम करती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपने फोन की सेटिंग के जरिए ही recover कर सकते हैं, ठीक है।